हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 21 नवंबर और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 21 नवंबर 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अंत में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछा हूँ क्वेश्चन ऑफ the day के रूप में, तो उसका भी आपको आंसर करके जाना है। शुरू करते हैं कल के रिवीजन से। पहला सेगमेंट अपना होता है पिछले दिन का रिवीजन का। तो पिछले दिन का हम लोगों ने क्या पढ़ा था? क्रिकेट विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने जीता, भारत को छह विकेटों से हरा करके। मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता? इसको सोनिस पलासियोस ने जीता हुआ है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा लॉन्च किए गए मंथली न्यूज़लेटर को क्या नाम दिया गया है? तो यह है सुप्रीम कोर्ट क्रॉनिकल। इसके अलावा अभी हाल ही में चाइना ने दुनिया का सबसे तेज इंटरनेट स्पीड वाला लॉन्च किया है। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन की रिपोर्ट के अनुसार 2022 में भारतीयों द्वारा पेटेंट आवेदनों में कितने प्रतिशत की ग्रोथ देखी गई है? तो ये इकतीस दशमलव छह प्रतिशत की ग्रोथ देखी गई है। अभी हाल ही में नीलाम हुई दुनिया की दूसरी सबसे महंगी कार 1962 मॉडल की फेरारी जीटीओ 250, इसका बिक्री कितने में किया गया, मतलब इसको कितने में बेचा गया? 450 नहीं 430 करोड़ था, ये यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, 430 करोड़ के आसपास भी इसकी वैल्यू थी, ठीक है, जितने में ये बेचा गया। ओपन एआई ने अपना अंतरिम सीईओ किसे नियुक्त किया है? तो मीरा मुराती को नियुक्त किया है, सैम अल्टमैन को निकाल दिया गया है। और नवंबर 2023 में अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने हलाल सर्टिफिकेट को बैन कर दिया है। हलाल सर्टिफिकेट के बारे में कल मैंने समझाया था अच्छे से आपको। ग्लोबल साउथ समिट में पीएम मोदी ने एक पहल शुरू की है जिसका नाम है दक्षिण। क्या नाम है? दक्षिण पहल है, ठीक है ना, दक्षिण पहल है। इसके अलावा स्वतंत्रता संग्राम सेनानी एन शंकरैया जी का निधन हो गया है। वो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी के संस्थापक थे। ये टॉप टेन करंट अफेयर का क्वेश्चन था कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है क्विकली रिवीजन सिर्फ और सिर्फ एक मिनट में। अब हम लोग बात करेंगे आज की करंट अफेयर की, लेकिन उससे पहले बता दें आपको MJT ऐप पर इसकी क्विज और पीडीएफ मिल जाती है बिल्कुल फ्री में, कोई कॉस्ट नहीं है इसका। तो आप फ्री पीडीएफ डिटेल के साथ ये डाउनलोड करके MJT ऐप वहाँ से प्राप्त कर सकते हो। आपको फ्री पीडीएफ सेक्शन में जाना है, वहाँ से ले लेना है। क्विज भी आपको दी जाती है, क्विज में आपका डिटेल एक्सप्लेनेशन भी रहता है, तो आप क्विज भी सॉल्व कर सकते हो कितने भी महीने का, किसी भी महीने का, किसी भी दिन का। ठीक है जी, शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन, अभी हाल ही में 20 नवंबर को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया गया? 20 नवंबर को, 20 नवंबर को दोस्तों मनाया जाता है विश्व बाल दिवस। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट डे है, वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे। अक्सर अक्सर जो है लोगों को याद रहता है चिल्ड्रंस डे, तो कभी-कभी जल्दबाजी में ना एग्जाम के प्रेशर में क्या होता है कि पूछा गया है विश्व बाल दिवस कब मनाया जाता है, तो फटाक से 14 नवंबर लगा करके चले आते हैं। कभी ये गलती भूल से भी मत करना। ये वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे है जो कि मनाया जाता है 20 नवंबर को, और नेशनल चिल्ड्रंस डे या केवल, केवल अगर चिल्ड्रंस डे, अगर केवल बाल दिवस लिखा है तब आपको 14 नवंबर लगाना है, ठीक है ना। ये बात ध्यान रखना मेरी। और ये चिल्ड्रंस को लेकर के, चिल्ड्रंस के प्रति, अ, मतलब उनको सही कल्चर देना, सही उनको सामाजिकता सिखाना, सही तरीके से उनका पालन पोषण करना और एक बच्चों को सेलिब्रेट करने के लिए एक उनका दिन डिसाइड किया गया है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। तो यूनिसेफ जो कि एक संस्था है इसी के लिए, यूनिसेफ यानी कि United Nation International Children's Emergency Fund, ये एक संस्था है और इसी के द्वारा ये कहा गया है कि विश्व बाल दिवस जो है ये बच्चों के लिए बच्चों द्वारा एक दिन है, बच्चों के लिए बच्चों द्वारा, ठीक है। तो फिलहाल इस बार का विश्व बाल दिवस जो है ये for every child every right है। उन्नीस सौ चौवन से ये मनाया जा रहा है, लेकिन उन्नीस सौ उन्नासी को ये संयुक्त राष्ट्र महासभा ने बाल अधिकारों पर सम्मेलन भी एक किया था, ठीक है। राष्ट्रीय बाल दिवस जो मैंने आपको बताया 14 नवंबर को जो मनाया जाता है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की जयंती पर मनाया जाता है, जो कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, ठीक है। तो ये दोनों में अंतर आपको ध्यान रखना है। अब कुछ और महत्वपूर्ण दिवस जो आए हैं नवंबर महीने से, उनका रिवीजन करेंगे। एक नवंबर को वर्ल्ड वीगन डे मनाया गया, तीन नवंबर को विश्व जेलीफिश दिवस, तीन नवंबर को ही विश्व बायोस्फीयर दिवस मनाया गया, पाँच नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, सात नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है याद रखना। आठ नवंबर को विश्व रेडियोग्राफी दिवस, नौ नवंबर को उत्तराखंड का राज्य स्थापना दिवस, दस नवंबर को विश्व विज्ञान दिवस मनाया जाता है, शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस, ठीक है। और बताओ कमेंट करके कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाते हैं। ग्यारह नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया, ये भी इंपॉर्टेंट है। बारह नवंबर को विश्व निमोनिया दिवस और लोक सेवा प्रसारण दिवस, चौदह नवंबर को बाल दिवस और पंद्रह नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस, ये भी इंपॉर्टेंट है याद रखना, बिरसा मुंडा जी की जयंती पर यह मनाया जाता है। इसके बाद राष्ट्रीय प्रेस दिवस सोलह नवंबर को मनाया गया, सोलह नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस, सोलह नवंबर को विश्व दर्शन दिवस और सत्रह नवंबर को राष्ट्रीय मिर्गी दिवस, सत्रह नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस, सत्रह नवंबर को वर्ल्ड प्री मैच्योर डे और बीस नवंबर को विश्व बाल दिवस मनाया गया। देखो बहुत सारे इसमें दिवस ऐसे भी होते हैं जिनका मैं क्वेश्चन नहीं लिया रहता हूं, लेकिन मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूं क्योंकि उसका अलग से क्वेश्चन लेने का कोई मतलब है नहीं, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते नहीं हैं। इसीलिए जब ये वन लाइनर में दे दूँ, जैसे ये वर्ल्ड प्री मैच्योर डे, इसको मैंने नहीं पढ़ाया है, ठीक है। तो क्यों? क्योंकि मैंने क्वेश्चन वहाँ पर लेना ज़रूरी नहीं समझा, बहुत इंपॉर्टेंट डे नहीं है, इसको मैंने कहा कि वन लाइनर में डाल देंगे, तो यहाँ पर आप रिवीजन कर लेना, ठीक है। तो इसीलिए ये जो दिया जाता है वन लाइनर, इसको भी आप ध्यान से देखा करो। चलो आगे, हाल ही में जेवियर माइली को किस देश का नया राष्ट्रपति चुना गया है? जेवियर माइली ये ट्रंप 2.0 कहे जाते हैं, ये अर्जेंटीना के बन गए हैं नए राष्ट्रपति, ये हैं जेवियर माइली। इनको ट्रंप का दूसरा रूप कहा जाता है वहाँ पर, मतलब इनको अर्जेंटीना का ट्रंप कहा जाता है। डोनाल्ड ट्रंप आपको याद होगा, अमेरिका के प्रेसिडेंट थे, बड़े ही खुशमिजाज के और पूंजीवादी भी थे, वो कैपिटलिस्ट थे। ऐसे ही ये भी कैपिटलिस्ट हैं और इन्होंने कहा है कि हम अनार्को कैपिटलिस्ट हैं, खुद ही घोषित किया अपने आप को अराजक पूंजीवादी पूंजीवादी। तो ये जो हैं अब बन गए हैं वहाँ के नए राष्ट्रपति। अच्छा, इन्होंने बहुत बहुत एक लंबा अंतर से, एक लंबे डिफरेंस से हराया अपने विपक्ष को। इन्होंने उन्नीस सौ तिरासी में जब से अर्जेंटीना की लोक, लोकतंत्र मतलब व्यवस्था शुरू हुई है, तब से आज तक के इतिहास में सबसे बड़े अंतर से इनकी जीत हुई है। पचपन दशमलव पाँच आठ परसेंट वोट ये पाए हुए हैं। अर्जेंटीना के बारे में अगर बात करें तो अगर आप वर्ल्ड मैप में देखोगे तो जो एक साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है ना, साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट, तो इस साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में ये देश है, कहाँ पर है? यहाँ पर है। ये है अर्जेंटीना, ये है अर्जेंटीना, ये आपको दिख जाएगा। अच्छा, अर्जेंटीना जो है इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी होती है ब्यूनस आयर्स। अर्जेंटीना ने ही तो अभी वर्ल्ड कप जीता है। अर्जेंटीना जो है फीफा वर्ल्ड कप ही जीता है, फीफा वर्ल्ड कप जीता है, दिख रहा है कि नहीं? फीफा वर्ल्ड कप 2022 अर्जेंटीना ने जीता है। लियोनेल मेसी यहीं के हैं, अभी आठवां बैलन डियोर खिताब जीते हैं वो। अर्जेंटीना अगर आपको याद हो तो ब्रिक्स में भी अभी ऐड हुआ है। ब्रिक्स समूह में जो ब्रिक्स समिट हुई है अभी जोहान्सबर्ग में जो हुई थी, उसमें छः नए देश शामिल किए गए। उस छः नए देश में एक देश अर्जेंटीना भी है। ठीक है जी, चलिए इसके अलावा यहाँ पर देखो कुछ और प्रमुख नियुक्तियाँ। यहाँ पर जो भी पिछले दिनों में जो नियुक्तियाँ हुई हैं उनको हम लोग रिकॉल करेंगे। जैसे जैसे जेवियर माइली तो आपने पढ़ा, मीरा मुराती को ओपन एआई ने अपना नया अंतरिम सीईओ नियुक्त किया है अभी। हीरालाल सामरिया को भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया। मनोरंजन मिश्रा जी ये आरबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, मुनीष कपूर भी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर आरबीआई के, जे राजेंद्र मेनन ये सशस्त्र बल न्यायाधिकरण के अध्यक्ष हैं, जस्टिस राजा राजेंद्र मेनन है ये। लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन ये बीआरओ के नए महानिदेशक हैं। के एन शांता कुमार पीटीआई के नए अध्यक्ष हैं। राहुल नवीन को ईडी का नया अध्यक्ष बनाया गया है, इंपॉर्टेंट है ये दोनों नियुक्तियां। रजनीश कुमार मास्टर कार्ड इंडिया के chairman, vice admiral Tarun Sobti ये नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख हैं। नैसकॉम के अध्यक्ष राजेश नाम्बियार और उपाध्यक्ष सिंधु गंगाधरन को नियुक्त किया गया है। अगला, महिला नेतृत्व वाले स्टार्टअप में भारत में कौन सा शहर शीर्ष पर, शीर्ष पर रहा है? तो दोस्तों महिला नेतृत्व वाला स्टार्टअप आया अभी, एक लिस्ट जारी की गई, इसमें देशों की लिस्ट भी जारी की गई थी और देशों में उनके शहरों की लिस्ट जारी की गई थी। तो देशों की लिस्ट में भारत था तीसरे स्थान पर, यहाँ पर था इंडिया, ठीक है ना। पहले पर कौन था? यूएसए। दूसरे पर कौन था? चाइना, ठीक है। थर्ड पर यहाँ पर इंडिया रहा, थर्ड पर इंडिया रहा। और इंडिया में पूछा जाए फर्स्ट पे कौन था तो इंडिया में बेंगलुरु था। यहाँ पर यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारत में कौन सा शहर टॉप पर है, तो भारत में बेंगलुरु है, इसके बाद मुंबई है, इसके बाद दिल्ली है। ध्यान रहे महिला नेतृत्व वाले स्टार्टअप, ये क्या है जी? ऐसे स्टार्टअप जो जिसका नेतृत्व जो है वो महिला के हाथ में है। फॉर एग्जाम्पल आप फाल्गुनी नायर का नाम सुने होंगे, नायका की ये हैं फाउंडर एंड सीईओ। इसके अलावा आप इनका नाम सुने होंगे जो रोशनी नादर मल्होत्रा हैं, शिव नादर की बेटी। शिव नादर को अगर आपको याद हो अभी सबसे बड़े परोपकारी के रूप में उभरे थे।
तो उनकी बेटी हैं, तो वो अभी चेयरपर्सन हैं। हालांकि उनके पिताजी जो थे उन्होंने पूरा साम्राज्य बनाया, लेकिन अभी तो नेतृत्व तो उन्हीं के हाथ में है। तो ये दोनों अंतर मैंने इसलिए बताया आपको, दोनों में ज़रूरत ये जानना ज़रूरी है कि एक ने नायका की स्थापना की खुद ही और खुद ही उसको ऊंचाइयों तक ले गई फाल्गुनी नायक, ठीक है। लेकिन एक जो है पापा की विरासत अभी पापा की परी संभाल रही हैं, तो दोनों लेकिन नेतृत्व है। तो नेतृत्व पूछा जाए तो ये, अगर पूछा जाए सेल्फ मेड बिलियनियर कौन है या सेल्फ मेड कौन से वीमेन है, तब रोशनी नादर मल्होत्रा वाला नाम लेंगे। चलो आगे, अब यहाँ पर देख लो, यहाँ पर लिस्ट में टोटल कितने कितने फर्म्स हैं ये भी बताए गए हैं। तो बेंगलुरु में सत्रह सौ तिरासी ऐसे फर्म हैं जो महिला के नेतृत्व में हैं, ठीक है, बड़े बड़े फर्म, ऐसा नहीं है कि कोई अपने घर में खोल के बैठ जाए तो उनको कहा जाएगा। दूसरे पर मुंबई है चौदह सौ अस्सी के साथ, दिल्ली तीसरे स्थान पर है, फिर गुड़गांव, पुणे, हैदराबाद, ये सभी भारतीय सिटी हैं, शहर हैं, ठीक है जी। तो अमेरिका टॉप पर, चाइना दूसरे पर, तीसरे पर भारत है। अच्छा, अभी इन्वेस्ट इंडिया के द्वारा एक रिपोर्ट आई थी और इस रिपोर्ट में बताया गया है कि तीन अक्टूबर तक भारत में करीब एक सौ ग्यारह यूनिकॉर्न हैं। लो जी, अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया, एक रिपोर्ट में बताई गई बात, जैसे कि मैंने आपको हमेशा बताया है कि देखो ध्यान रहे, सब लोग अपना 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 तरीका होता है, अपना अपना सैंपल साइज होता है, अपना अपना एक पैटर्न होता है कि किस किस पैटर्न पर हम किस प्रकार से कैलकुलेशन करेंगे। इन्होंने बताया है इन्वेस्ट इंडिया जो है, जो, जो कि भारत की एजेंसी है, इनके अनुसार एक सौ ग्यारह यूनिकॉर्न है। अभी जो मैंने परसों बताई थी एक संस्था का नाम, उसमें बताया गया था बहत्तर यूनिकॉर्न, बहत्तर यूनिकॉर्न्स, ठीक है जी। तो ये अलग अलग डाटा है, तो आप कंफ्यूज मत होना कि कितने हैं, कितना है ये भी अब एग्जैक्ट किसी को नहीं पता है। मैं तो कह रहा हूँ इससे भी बहुत ज़्यादा है। भारत में अगर देखा जाए एक सौ चालीस पचास से ऊपर है। क्यों? क्योंकि भारत के ना बहुत सारे स्टार्टअप, आपको बिलीव नहीं होगा, यहाँ पर स्टार्ट हुए, लेकिन यहाँ पर टैक्सेशन सिस्टम इतना ज़्यादा टफ है भारत में, इतने ज़्यादा लाइसेंस, इतने ज़्यादा टैक्स, उसके बाद फिर इतने ज़्यादा गुंडई एक प्रकार से करो यूपी बिहार में ये सब चलता है कि इस वजह से ये लोग क्या करते हैं ना, यहाँ खोलते हैं, बिजनेस बड़ा होने लगता है तो अपना हेडक्वार्टर सिंगापुर में बना लेंगे या अपना हेडक्वार्टर कहीं और देश में बना लेंगे। वहाँ पर बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट पर उनको टैक्स देना पड़ता है। उसके बाद यहाँ पर उसकी ब्रांच ऑफिस खोल करके चला रहे होते हैं, ठीक है। तो आप आपको विश्वास नहीं होगा, यहाँ लखनऊ में भी बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं जिनका हेडक्वार्टर अगर आप पता लगाओगे, सर्च करोगे तो पता लगेगा सिंगापुर में हेडक्वार्टर है, जबकि ऑपरेट यहाँ हो रहे हैं। सिंगापुर में क्या करना है, एक रूम लेकर के किराए पर उसको रजिस्टर कर देना है, बस यहाँ पर आकर पूरा ऑपरेट करो, लेकिन आपका टैक्स वहाँ से कटेगा। तो ये करती हैं भारत में बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं और उनमें से बहुत सारी जो हैं वो यूनिकॉर्न भी हो चुकी हैं। इसलिए कहा जाता है कि भारत के मामले में एग्जैक्टली किसी को नहीं पता कि कितने यूनिकॉर्न्स हैं, ठीक है। और चलिए फिलहाल यहाँ पर कुछ और रैंकिंग है, उनको हम लोग रिकॉल करेंगे।
महिला नेतृत्व वाले स्टार्टअप में तीसरे स्थान पर भारत है। कर्मचारियों की वेलबीइंग में भलाई के लिए ग्लोबल रेटिंग में दूसरे स्थान पर भारत है। वैश्विक आवास मूल्य वृद्धि के मामले में चौथे स्थान पर मुंबई शहर रहा है और नॉर्ड लेयर की ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स में चौसठवें स्थान पर भारत है। मर्सर की वैश्विक पेंशन सूचकांक जो आई है इसमें पैंतालीसवें स्थान पर हम लोग हैं। सीडब्ल्यू की ग्लोबल हंगर इंडेक्स आई थी वैश्विक भुखमरी सूचकांक, इसमें एक सौ ग्यारहवें पर हम हैं। Ookla global mobile speed ranking में सैंतालीसवें पर हैं और ग्लोबल इनोवेशन यानी कि नवाचार सूचकांक जो डब्ल्यू I P O के द्वारा जारी की जाती है, अभी इसके बारे में कल भी हम लोगों ने जिक्र किया था, इसमें हम लोग चालीसवें स्थान पर हैं। इसके अलावा I am D की वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग में हम लोग छप्पनवें स्थान पर हैं और विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में एक सौ इकसठवें स्थान पर हैं। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता यानी कि ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में हम लोग हैं चालीसवें स्थान पर। क्लियर है? चलो आगे। हाल ही में किस राज्य सरकार ने हर बच्चे के लिए हर अधिकार अभियान शुरू किया? इसे शुरू किया है उत्तर प्रदेश सरकार ने। हर बच्चे के लिए हर अधिकार मतलब एवरी चाइल्ड को एवरी राइट मिले, हर एक बच्चे को हर प्रकार का अधिकार मिले, किसी से कोई अवहेलना ना हो। तो इसको शुरू किया है अभी योगी आदित्यनाथ जी ने, यूपी के सीएम है वर्तमान में। बच्चों के लिए ये योजना है, ये अभियान है, एक प्रकार से कैंपेनिंग है। तो ये पावर एंजल और बाल संसद के नेतृत्व में ये अभियान शुरू किया गया है। इसकी थीम रखी गई है gender equality and care and support. ठीक, चलो तो उत्तर प्रदेश सरकार ने इसे शुरू किया है। कल भी हम लोगों ने उत्तर प्रदेश के जितने भी लास्ट दिनों में चर्चे में आए थे क्वेश्चंस उनको रिकॉल किया था। आज रिकॉल नहीं करेंगे, आज जो लोग नए आए हों वो स्क्रीनशॉट ले लेंगे। हम लोग आज बढ़ेंगे आगे की तरफ। बाकी उत्तर प्रदेश का ये भी है, देखो ये पीडीएफ जो है आपको, अ, MJT ऐप पर भेज दी जाती है, तो आप पीडीएफ डाउनलोड कर लिया करो, ठीक है। रोज़ का रोज़ अगर वही पॉइंट बताऊंगा तो मुझे भी बोरिंग लगेगा, आपको भी बोरिंग लगेगा, इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ कि दूसरे तीसरे दिन में रिपीट करवाऊँ चीज़ों को। आगे, हाल ही में अंतर्देशीय मत्स्य पालन के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार किसने जीता? तो अंतर्देशीय मत्स्य पालन के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिल गया है उत्तर प्रदेश को। अब आप ये क्वेश्चन देखकर कंफ्यूज हो सकते हैं और जो लोग ये क्लास नहीं लिए रहेंगे उनके सामने अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाएगा तो पक्का है 99% चांस है कि वो गलत कर जाएंगे। 1% में तुक्का वालों का सही होगा। क्यों? क्योंकि आप देखो थोड़ा सा दिमाग लगाने का जरूर कोशिश करोगे ही भाई, क्वेश्चन देखते ही सब लगाते हैं दिमाग। अंतर्देशीय मत्स्य पालन, मछली पालन, मछली पालन की बात आ रही है तो आप उत्तर प्रदेश तो भूल कर नहीं लगाओगे क्योंकि ये लैंड लॉक्ड है, लैंड लॉक्ड स्टेट है ना, मतलब चारों तरफ तो लैंड है और कोई, अ, मतलब समुद्र तट है नहीं। बाकी के ऑप्शन में जाओगे तो केरला भी तट है, तमिलनाडु में भी तट है, आंध्र प्रदेश में भी तट है और आपको अच्छे से पता है मछली उत्पादन, मछली पालन यहाँ पर अच्छा होता है। लेकिन यहाँ पर मत्स्य पालन के लिए मैदानी हिस्सों के लिए ये पुरस्कार दिया गया है कि मैदानी क्षेत्र में जो मत्स्य पालन होता है उसमें अंतर्देशीय मत्स्य पालन में ये टॉप पर कौन रहा है, तो उसमें उत्तर प्रदेश रहा है टॉप पर। ये बात ध्यान रखिएगा और ये बात ध्यान रहेगा तो आप एक नंबर बना ले जाओगे। 21 और 22 नवंबर को दिल्ली में दोस्तों ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस होने वाली है, इसके बारे में हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं।
दिल्ली में होगा 21 और 22 नवंबर को। 21 नवंबर को क्यों होगा ये भी मैंने आपको बताया था, क्योंकि विश्व मत्स्य पालन दिवस मनाया जाता है, है ना। तो आज और कल दिल्ली में ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस होने वाली है, उसी में इसको अवार्ड दिया जाएगा उत्तर प्रदेश को। हम लोग ना देखो एडवांस में चल रहे हैं, चार दिन पहले मैंने आपको ये सम्मेलन बता दिया था और आज मैंने एक दिन पहले ही आपको समझ लो ये बता दिया है अवार्ड। उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री मत्स्य पालन संपदा योजना जो चल रही है उसके तहत उसके तहत अब तक इकतीस परियोजनाएं जो हैं जिस पर काम चल रहा है। आगे, किस अधिकारी को एसपीजी निदेशक नियुक्त किया गया? एसपीजी, एसपीजी निदेशक, देखो एसपीजी जो कमांडो होते हैं ना, वो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप, वो प्रधानमंत्री के लिए स्पेशली होते हैं। केवल और केवल उनका यही काम रहता है कि केवल प्रधानमंत्री की सुरक्षा करना है। वो ग्रुप इसीलिए डिजाइन ही किया गया है एसपीजी ग्रुप। तो उसके निदेशक अभी जो पुराने निदेशक थे उनका निधन हो गया था, उनकी मृत्यु हो गई थी, तो वो पद खाली हो गया था सितंबर में। तो उसके बाद से अब नई नियुक्ति हुई है और उत्तर प्रदेश कैडर के अभी आलोक शर्मा को, आईपीएस आलोक शर्मा को नियुक्त किया गया है। इससे पहले अरुण कुमार सिन्हा जी थे जिनका निधन हो गया है। तो ये हैं आलोक शर्मा जी जिनको नियुक्त किया गया है। ये उत्तर प्रदेश कैडर से बहुत ही सीनियर मोस्ट आईपीएस अधिकारी हैं। तो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप का इनको नियुक्त किया गया है। अच्छा, अरुण कुमार सिन्हा जी अब तक के सबसे लंबे कार्यकाल वाले एसपीजी के ये निदेशक रहे। 2016 से लेकर 2023 तक ये थे और अपनी मृत्यु तक सेवा देते रहे। ठीक है, एसपीजी का गठन कब किया गया था? तो 1988 में किया गया था, जब प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी का असैसिनेशन हो गया था। तो उसके बाद से फिर क्या हुआ था कि एक व्यवस्था बनाई गई, सोचा गया कि भाई प्रधानमंत्री को ना कुछ एक स्पेशल फोर्स चाहिए जिसका कोई किसी से मतलब ना हो, वेल रिसर्च्ड हो, ऐसा ना हो कि वो कम ट्रेंड हो और उसके बाद फिर कभी किसी मुद्दे पर किसी धार्मिक भावना को देखते हुए वो भी भड़क जाए, जैसे कि हुआ था उन्नीस सौ चौरासी में। तो इसीलिए एक स्पेशल फोर्स बनाई गई और उसमें उसकी ट्रेनिंग बहुत हार्ड होती है, उनकी ट्रेनिंग बिल्कुल अलग होती है और वो चुने जाते हैं। उनमें ऐसा कुछ नहीं होता कि अलग से वैकेंसी आई, वो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में से चुने जाते हैं, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप। ठीक है, तो ये है नियुक्त किए गए हैं अभी। अच्छा, gs सफलता बैच लेकर के आप भी कोई भी स्पेशल एग्जाम जो है वो निकाल सकते हो, क्योंकि ये भी gs स्पेशल है। gs स्पेशल बैच है पंद्रह महीने की वैलिडिटी के साथ और आज इसका आखिरी दिन है सी पी सिक्सटी का। छठ पूजा सिक्सटी परसेंट का आपको डिस्काउंट दिया गया था। C P sixty coupon code लगाइए और साठ परसेंट का डिस्काउंट पाइए। अभी साठ परसेंट का डिस्काउंट पाने के बाद आपको सेवन नाइन्टी नाइन में मिल रहा है ये बैच। याद रहे इसके बाद प्राइस बढ़ जाएंगे, फिर यहाँ पर कोर्स इतने में नहीं मिलने वाला है। ठीक है, जैसे दीपावली में पाँच सौ निन्यानवे था, उसके बाद देखो अब सात सौ निन्यानवे हो गया है, क्योंकि अभी भी मौका है, सिक्सटी परसेंट का इसमें ऑफर दिया गया है। जितने लोग लिए हुए हैं उनकी क्लासेस चल रही है, वो लोग डेली क्लास ले रहे हैं।
आप भी ज्वाइन कीजिए, आप भी क्लास शुरू कर दीजिए। आप किसी भी एग्जाम को टारगेट कर रहे हो तो सभी एग्जाम के लिए रामबाण बैच है, समझ लो। gs का सारा पोर्शन कवर कराया जा रहा है इसमें, कंप्यूटर से लेकर स्टैटिक gk, विज्ञान, इकोनॉमी, पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, सारा कुछ। तो आप इस बैच को ज्वाइन करके जुड़ सकते हैं। ई बुक भी जो मंथली मैगजीन आती है अपनी, वो भी आपको पंद्रह महीनों तक दी जाएगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। आगे बढ़ते हैं, कहाँ से लेना है? MJT ऐप से जाकर के इसे लेना है। गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, MJT ऐप डाउनलोड कीजिए और वीडियो कोर्स सेक्शन में जाकर के लीजिए। कोई भी डाउट हो, कोई भी और बातचीत करनी है तो आप व्हाट्सएप पर इससे संपर्क कर सकते हैं। जगह जगह व्हाट्सएप का नंबर आपको मिल जाएगा, यहाँ भी यहाँ पर दिया गया है। अच्छा, एक और ज़रूरी बात ये कि कूपन कोड क्या लगाना है, अक्सर भूल जाते हो, C P sixty, C P sixty अब की बार बहुत आसान मैंने किया हुआ है। अगला, हाल ही में तुर्की से भारत आ रहे किस मालवाहक जहाज को हूती विद्रोहियों के द्वारा लाल सागर में हाईजैक कर लिया गया? यह एक बहुत अद्भुत घटना कल देखने को मिली कि तुर्की से भारत की तरफ एक मालवाहक जहाज आ रहा था। हालांकि वो इजराइल का जहाज़ नहीं था, इजराइल ने पुष्टि भी की कि हमारा जहाज़ नहीं है, लेकिन उसे लाल सागर में हाईजैक कर लिया गया। और हाईजैकर्स कौन थे? हूती विद्रोही। ये हूती विद्रोही कौन है अभी इसको हम लोग जानेंगे। फिलहाल जहाज़ का नाम आपसे पूछा जा सकता है, तो जहाज़ था गैलेक्सी लीडर, जहाज़ का नाम था गैलेक्सी लीडर, ठीक है। तो इस जहाज़ को ये अभी देखो, ये गैलेक्सी लीडर है, इसको हाईजैक कर लिया गया। ये मालवाहक जहाज़ था, सामान वगैरह लेकर के आ रहा था, तुर्की से हो, होकर के आ रहा था भारत की तरफ। हूती दोस्तों एक पड़ता है यमन, तो यमन, ओमान वगैरह में ये हूती विद्रोही जो हैं ये बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। जैसे आपने देखा हमास के बारे में आपने सुना, हमास जो है ये आपको मिल जाएगा गाज़ा में, मतलब अब तो शायद ना मिले, गाज़ा में ये एक्टिव रहते हैं। इसके बाद हिजबुल्लाह आपने सुना होगा, हिजबुल्लाह जो आतंकी हैं वो आपको मिल जाएंगे ऊपर लेबनान वगैरह में। ये यमन में हूती विद्रोही ऐसे रहते हैं, ठीक है, और ये भी आतंकवादी टाइप के हैं, घोषित हो चुके हैं। ऐसे ही आपको अलग अलग देशों में अलग अलग मिल जाएंगे, जैसे एक लश्कर तैयबा, और इसके बाद फिर आप सुनते भी होगे बहुत सारे तहरीके, पता नहीं क्या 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 है, मतलब पाकिस्तान अपने पड़ोसी देश में तो इसके बहुत सारे वैरायटी आपको मिल जाएंगे स्वादानुसार, ठीक है। तो फिलहाल इसराइल की रक्षा बल ने ये कहा है कि ये हाईजैकर की पुष्टि भी कर दिए हैं, लेकिन ये भी स्पष्ट किए हैं कि ये जहाज़ हमारी तरफ से नहीं जा रहा था, ये इंडिया का जहाज़ है, आप छोड़ दो, ये इससे हमारे कोई संबंध नहीं है। तो इसमें विभिन्न देशों के पचास से ज़्यादा चालक दल भी हैं इसमें। फिलहाल गैलेक्सी लीडर जो है ये हाईजैक हो चुका है। अब देखना है कि ये लोग ये सिर्फ समझ करके छोड़ देते हैं कि ये तो भारत जा रहा था, इसका इसराइल से कोई संबंध नहीं है, या फिर ये अपना कोई डिमांड भी रखते हैं, उसके बाद क्या कुछ होता है। आगे, हाल ही में किस अभिनेता को ऑर्डर ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया से सम्मानित किया गया?
तो दोस्तों ऑर्डर ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया से सम्मानित किया गया है अभी हाल ही में रयान रेनॉल्ड्स को। रयान रेनॉल्ड्स जो हैं ये कनाडाई अमेरिकी हैं, कनाडाई अमेरिकी एक एक्टर हैं, इनको आप जरूर पहचानते भी होंगे, इनकी कोई हॉलीवुड मूवी जरूर आपने देखा होगा। तो इनको अभी हाल ही में सम्मानित किया गया है किससे? ऑर्डर ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया से। ये बहुत बड़ा अवार्ड माना जाता है ऑर्डर ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया, तो इनको सम्मानित किया गया है अभी हाल ही में। देखो सर्वोच्च मान्यता ऑर्डर ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया प्राप्त करने पर आभार इन्होंने व्यक्त किया हुआ है। 224 नागरिकों को इसके लिए नॉमिनेट किया गया था, जिनमें इनको विजेता चुना गया है। क्लियर। आगे यहाँ पर कुछ और पुरस्कार सम्मान के विजेताओं हैं, उनको देख लेते हैं। बीना अग्रवाल और डेविड बार्किन को केनेथ बिल्डिंग अवार्ड मिला था। डॉक्टर सोमदत्त सिंह को चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड मिला था। आरबीआई को change maker of the year मिला था और आरबीआई के गवर्नर को शक्तिकांत दास जी को गवर्नर ऑफ द ईयर का भी अवार्ड मिल चुका है। टी पद्मनाभन को इस बार के लिए केरल ज्योति पुरस्कार मिला है। नंदनी दास को 2023 का ब्रिटिश अकादमी पुस्तक पुरस्कार मिला है। शिव शंकरी को इनको मिला है बत्तीसवां सरस्वती सम्मान, किसके लिए? सूर्यवंशम के लिए। दिलीप नोंग मैथम को मणिपुरी भाषा में बाल साहित्य पुरस्कार मिला है। सी एस लक्ष्मी अम्बाई को Tata literature life time achievement award मिला। रुई किसियांग झांग बहुत ही इंपॉर्टेंट, इनको शस्त्र रामानुजन पुरस्कार मिला है। स्वाति नायक को नॉर्मन बोरलॉग फील्ड अवार्ड मिला हुआ है। आगे वर्ष 2022 का इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया गया? Very very most important question, very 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 most important question है ये। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2022 का किसे दिया गया? तो इस बार दोस्तों ये पुरस्कार कोविड वॉरियर्स को डेडिकेट किया गया। इसके लिए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और trained nurses association of India, ये दो संस्थाओं को ये अवार्ड दिया गया है। उपरोक्त दोनों आपका करेक्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे द हिंदू का आर्टिकल है आपके सामने, Indira Gandhi peace prize presented to COVID nineteen warriors. इस बार कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में जो भी कोविड नाइन्टीन योद्धा बन करके आए थे, ट्रेंड नर्सेज एसोसिएशन के जो सदस्य या डॉक्टर्स का जो एसोसिएशन है, इसलिए ये अवार्ड दिया गया। तो ये दोनों संस्थाएं इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और trained nurses association of India, इन दोनों को दिया गया है अवार्ड। ये मतलब डेडिकेट किया गया है कोविड नाइन्टीन के सभी वर्कर्स को, लेकिन सभी वर्कर्स इन्हीं के अंतर्गत आते हैं, तो इसीलिए इन्हीं को ये अवार्ड दिया गया है। पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी जी भी यहाँ पर शामिल थे। ये अवार्ड समारोह में 19 नवंबर को दिया गया। 19 नवंबर को क्यों? क्योंकि 19 नवंबर को इंदिरा गांधी जी की जयंती होती है और इन्हीं के अवसर पर इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार दिया जाता है। ये क्वेश्चन बन सकता है, याद रखना। पिछली बार 2021 के लिए दिया गया था, किसे दिया गया था? प्रथम नाम के एनजीओ को। प्रथम नाम का एक एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, उसको दिया गया था पिछली बार 2021 के लिए। 2022 के लिए दिया गया इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार इन दोनों को। समझ में आया? क्लियर है? भूलोगे नहीं? चलो भूलना भी मत।
आरबीआई के पूर्व गवर्नर एस वेंकटरमन जी का निधन हो गया है। ये आरबीआई के कौन से नंबर के गवर्नर थे? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आरबीआई के 18वें गवर्नर रहे, 18वें गवर्नर रहे एस वेंकटरमन जी का निधन हो गया। अब इनके टाइम पर ना बहुत बड़ी बड़ी घटनाएं हुई थी और देश बहुत ज़्यादा वित्तीय संकट से जूझ रहा था, तो इनका नाम आपको ज़रूर याद रखना चाहिए। एस वेंकटरमन, फोटो भी देख लीजिए इनकी, ये हैं। ये उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे का वो दौर जब जब भारत पूरा पूरा डूब चुका था, उस टाइम पर भारत के आरबीआई बैंक जो कि केंद्रीय बैंक है भारत का, उसके एक गवर्नर थे दिसंबर 1990 से दिसंबर उन्नीस सौ बानवे तक। इन्हीं के टाइम भारत ने अवमूल्यन भी किया था। मुद्रा का अवमूल्यन किया जाता है, वैल्यू घटाई जाती है, डीवैल्यूएशन किया जाता है, तो वो किया गया था, तो इन्हीं के टाइम किया गया था, इसलिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। नोटबंदी किसके टाइम पर किया गया था? उर्जित आर पटेल। और अवमूल्यन लास्ट बार इनके टाइम पर किया गया था। कब? आईएमएफ ने कहा था ऐसा करने को। I N IMF का एक स्थिरीकरण कार्यक्रम होता है जिसमें क्या होता है कि जब वैल्यू आपकी बहुत ज़्यादा गिर रही होती है, देश संकट से जूझ रहा होता है, तो आरबीआई कह, आईएमएफ करता है। आईएमएफ मतलब कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ये कहता है कि भाई अपनी मुद्रा की वैल्यू गिराओ जिससे आपसे आपके पास आए लोग इन्वेस्ट करने या फिर एफडीआई आपको ज़्यादा प्राप्त होने लगे, लोगों को ज़्यादा मुनाफा दिखेगा, तो आपको आपके यहाँ कुछ ज़्यादा वो करेंगे, ठीक है। तो ये अवमूल्यन इनके कहने पर किया गया था और इन्हीं के टाइम पर किया गया था रुपए का अवमूल्यन। रुपए का अवमूल्यन अब तक तीन बार हो चुका है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि रुपए का अवमूल्यन कब कब हुआ है। इकोनॉमी वाली क्लास में आपको पढ़ाया गया था। 1985 से उन्नीस सौ नवासी तक भारत सरकार के ये वित्त सचिव के रूप में यानी कि फाइनेंस सेक्रेटरी के रूप में भी काम कर रहे थे। मनमोहन सिंह जी उस टाइम पर वित्त मंत्री थे। ध्यान रखिएगा, बहुत बार तो ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताओ नोटबंदी सॉरी एलपीजी जब लाया गया था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, उस टाइम पर भारत का प्रधानमंत्री कौन था? तो बहुत सारे लोग गलती करके मनमोहन सिंह को लगा देते हैं। नहीं, मनमोहन सिंह जी उस टाइम पर वित्त मंत्री थे, प्रधानमंत्री थे नरसिम्हा राव, ठीक है। प्रधानमंत्री बने ये 2004 में आकर के मनमोहन सिंह जी, 2004 से 2014 तक प्रधानमंत्री रहे, 10 साल तक रहे मनमोहन सिंह जी। मनमोहन सिंह जी गवर्नर भी रहे आरबीआई के, तो ये इकलौते ऐसे प्रधानमंत्री रहे जो आरबीआई के गवर्नर, भारत के वित्त मंत्री और भारत के प्रधानमंत्री बने। ये भी ध्यान रखना मनमोहन सिंह से, ठीक है। आगे फिलहाल ये टॉप टेन क्वेश्चंस हो चुके हैं समाप्त आज के। आज I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, WhatsApp Channel भी ज्वाइन कीजिए, इस पर वन लाइनर भेजा जाता है और WhatsApp Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जिनका लिंक ना काम कर रहा हो वो आकर के व्हाट्सएप वगैरह पर कमेंट करेंगे, लिंक उनका भी बता दिया जाएगा, या टेलीग्राम पर जाकर ढूंढना, वहाँ पर भी मिल जाएगा लिंक इसका। यहाँ पर बहुत ज़रूरी है इसको ज्वाइन करना क्योंकि वन लाइनर रिवीजन जरूरी है। वन लाइनर रिवीजन अगर करोगे ना तो मज़ा आ जाएगा आपको, और जो भी इन्फॉर्मेशन होती है वो भी मैं शेयर किया करता रहता हूँ। बाकी डिटेल पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाएगी। कल मैंने वर्ल्ड कप की वीडियो बनाई हुई है, वर्ल्ड कप की वीडियो भी देख लेना।
मैंने आपसे कल क्वेश्चन पूछा था कि पूरी तरीके से सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला दुनिया का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कौन है, तो यह है कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि है केरल में। इसके अलावा निम्न में से किसका हेडक्वार्टर जिनेवा में नहीं है, तो यूएनडब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर जिनेवा में नहीं है। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर है मैड्रिड में। मैड्रिड में अगर अभी यही यूएन ना लगा होता, केवल डब्ल्यूटीओ होता, तब ये होता वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, तब इसका भी हेडक्वार्टर होता जिनेवा में। ये मैंने कंफ्यूज करने के लिए दिया था। यूएन लगा है तो ये हो गया विश्व पर्यटन वाला टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, तो ये इसका हेडक्वार्टर मैड्रिड स्पेन में है। ठीक है जी, याद रखना, कंफ्यूज मत होना। आज आपको क्या बताना है, आईसीसी विश्व कप 2023 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता है? इसके अलावा भारत में अब तक कुल कितने लोग मिस यूनिवर्स का खिताब जीत चुके हैं? दोनों क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चन हैं। इस पर मैंने वर्ल्ड कप पर वीडियो दी हुई है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, उसको भी आप जरूर देखिए और बस क्विज जा करके लगा लेना। वीडियो कैसी लगी है मुझे बता देना। मैं मिलूंगा आपसे अगले दिन की वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।